हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप लोग। Welcome back to our channel abhiseo. तो दोस्तों एक नए वीडियो में वापस से आपका स्वागत है। और देख सकते हैं बहुत ही ब्यूटीफुल जगह हम पहुंच चुके हैं। ये है आपको दुबई का डाउनटाउन एरिया है और हम जा रहे हैं आज इस वीडियो में आपको दिखाते हैं wings of Mexico statue जो दुबई में बड़ा फेमस है। वहाँ पर क्या है, आप क्या कर सकते हैं, लाइक वहाँ पर फ़ोटो अपॉर्चुनिटी है। वहाँ पर ये जो स्टैचू बना हुआ है, अभी चलिए आपको आगे दिखाते हैं। अभी देख सकते हैं यहाँ का जो डाउनटाउन का एरिया है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। सो यहीं से, और यहाँ पर आप लोग कैसे आएंगे और कैसे आ सकते हैं, मतलब कहाँ से, बस से, मेट्रो से, वो सारी जानकारी हम आपको आगे देते हैं। तो बहुत ही मज़ा आने वाला है दोस्तों इस वीडियो में, ज़रूर एंड तक देखिएगा इस वीडियो को। और जो स्टैचू है ये मैक्सिकन स्टैचू क्यों नाम इसका रखा गया है, और ये देख सकते हैं यहाँ पर ये एक बस टाइप है। सो ये आपको दुबई का मतलब टूर कराती होगी। सो इसका भी हम वीडियो आगे ज़रूर आपके लिए लेकर आएंगे इन फ्यूचर में। सो जो इसका ये बना क्यों है मैक्सिको स्टैचू, इसका मैक्सिको नाम क्यों है wings of Mexico, because जो मैक्सिकन आर्टिस्ट है उनका नाम हम यहाँ डाल देंगे, थोड़ा अजीब सा है। मैक्सिकन आर्टिस्ट है, उन्होंने 2010 में इसको बनाया है, जिससे कि यहाँ पर लोग मतलब बुर्ज खलीफा अगर घूमने के लिए आते हैं दुबई, सो यहाँ पर देखने को उन लोगों को मिल जाएगा। मतलब यहाँ पर फ़ोटो अपॉर्चुनिटी है। सो हम आप लोगों का इंतज़ार भी ख़त्म हुआ और हम लोगों का भी इंतज़ार ख़त्म हुआ दोस्तों। और यहाँ पर हम आ चुके हैं, बहुत ही मज़े किए हम लोगों ने यहाँ पर, और इन्जॉय भी हम करने वाले हैं बहुत ज़्यादा। देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी लोग कुछ यहाँ पर रील्स या फ़ोटोज़ वगैरह बना रहे हैं। सो हमारा भी यही इरादा है, हम भी आपके लिए लेकर आए हैं व्लॉग्स, और हम भी अपनी फ़ोटो अपॉर्चुनिटी क्यों जाने दें, तो हम भी फ़ोटो शूट यहाँ पर करते हैं, वीडियो शूट करते हैं, तो फिर आपको व्लॉग में भी देखने को मिलेगा दोस्तों। तो देख सकते हैं जैसा कि अभी कुछ लोग व्लॉग बना रहे हैं या फिर अपना रील बना रहे हैं इंस्टाग्राम, टिकटॉक। यहाँ पर टिकटॉक बैन नहीं है, जो भी लोग इंडिया से देख रहे हैं हमें, सो दुबई में टिकटॉक चलता है दोस्तों। और बट आप अगर इंडियन उससे नंबर से रजिस्टर करें तो मे बी शायद ना चले, बट हम यूज़ नहीं करते टिकटॉक, हम इंस्टाग्राम और हमारा यूट्यूब चैनल है। सो हमारा टर्न आ चुका है, देख सकते हैं मेरी वाइफ ऊपर गई है और यहाँ पर कुछ हम फ़ोटो वगैरह क्लिक करते हैं। आप इंजॉय करिए विद म्यूज़िक के साथ। सो हम भी वापस जाएंगे फिर।
तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग हमें फ़ोटो खिंचवाते हुए, और क्योंकि हमने यहाँ पर किसी पर्सन से बोला जिससे कि हमारी वीडियो और फ़ोटो शूट कर सके, सो बहुत बहुत thanks उस भाई का जिसने हमारा वीडियो शूट किया और फ़ोटोज़ भी क्लिक किए हैं दोनों के साथ में। सो तो चलिए आगे देखते हैं, हमारा फ़ोटो शूट वगैरह हो चुका है। यहाँ पर बहुत सारे लोग आते रहते हैं, तो मतलब वही टाइम, सबको टाइम मिलना चाहिए, तो इसलिए हमने जो उतना कराना था करा लिया है। तो अभी चलते हैं वापस बुर्ज खलीफा की तरफ। इस साइड से अगर दोस्तों आप लोग आते हैं तो हमने जैसा स्टार्टिंग में बताया कि इस वीडियो में आपको फुल जानकारी मिलेगी यहाँ पर कैसे आ सकते हैं। सो दोस्तों यहाँ पर अगर आप आना चाहते हैं और देख सकते हैं यहाँ से सीधा बुर्ज खलीफा दिखता है और पूरा नीचे से लेके ऊपर तक दिखता है पूरा। तो ये मतलब एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है जहाँ से आपको पूरा व्यू बुर्ज खलीफा का मिल जाता है। और हम वाइफ के साथ आए तो बहुत ज़्यादा खुश है क्योंकि साथ में घूमने का एक अलग ही मज़ा है, क्योंकि आप लोगों ने हमारे इंस्टाग्राम पे भी देखा होगा रिसेंट फ़ोटोज़ वगैरह। तो चलिए आपको एक चीज़ बता देते हैं यहाँ पर आप कैसे आ सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग मेट्रो से आना चाहते हैं तो यहाँ पर बाय मेट्रो आ सकते हैं। रेड लाइन पकड़िए और जहाँ पे भी आप रहते हैं रेड लाइन पकड़िए, Burj Khalifa Dubai mall metro station, वो मेट्रो स्टेशन वहाँ से उतरिए। और अगर आप पैदल नहीं आना चाहते वहाँ पैदल भी आ सकते हैं वहाँ से मेट्रो से उतर के, बट काफ़ी 1.9 किलोमीटर है, 24 मिनट्स लगेंगे बाय वॉक। अगर आप ये चाहते हैं कि पैदल नहीं आना चाहते तो आप बुर्ज खलीफा से वहीं से आपको नीचे बाहर निकलेंगे, वहीं से आपको मिलेगी बस, बस नंबर मिलेगी F13, हर 10 मिनट्स में आती है I think, और वो उतारेगी आपको Burj Khalifa the palace hotel. तो the palace hotel के पास आपको उतारेगी। और ये नज़ारा देखिए दोस्तों कितना ब्यूटीफुल है। अगर आप वहाँ उसके पास बस स्टैंड से उतरते हैं, यहाँ पर बाय वॉकिंग डिस्टेंस 1 मिनट का डिस्टेंस वहाँ से यहाँ पर आप यहाँ पर आ जाएंगे। फ़ोटो अपॉर्चुनिटी इतना अच्छा यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर वोटिंग मतलब राइट्स होती है यहाँ पर, जब फाउंटेन शो होता है इवनिंग में, सो वहाँ पर यहाँ से वोटिंग का मतलब राइड कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको लेफ़्ट साइड में ये जो दो चेयर दिख रहे हैं ना, यहाँ पर हमने फ़ोटो शूट करा है, बहुत ही प्यारी फ़ोटो आई है दोस्तों। अगर आपको वो फ़ोटो देखना है तो हमारे इंस्टाग्राम को ज़रूर विज़िट कीजिए और हमारा इंस्टाग्राम आईडी है @abhiseo।
ABHISEO@ आप स्टार्टिंग में डाल सकते हैं। और हम लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में भी रहता है दोस्तों इंस्टाग्राम का, तो वहाँ से भी आप विज़िट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितना ही अच्छा ब्यूटीफुल व्यू दिख रहा होगा आपको, थोड़ा सा वाइड एंगल भी दिख रहा होगा। पूरा बुर्ज खलीफा कवर कर दिया है हमने अपने छोटे से कैमरे में, जो है हमारे पास इंस्टा 360 Go 2। इसमें 360 वीडियो नहीं बनती बट 240 डिग्री तक वीडियो बन जाती है। तो अभी हमारे पास कोई स्मार्टफोन है नहीं, मतलब वैसा आईफोन लाइक, सो अभी हम इससे ही वीडियो रिकॉर्ड करते हैं दोस्तों। तो बहुत ही मज़ा आ रहा है और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये कैसा व्यू आ रहा है, और इस कैमरे के बारे में भी ज़रूर बताएं कि ये मतलब कैसी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है, आप लोगों को मतलब अच्छी क्वालिटी देखने को मिल रही है या नहीं मिल रही। सो दोस्तों हमने जैसा आपको बता ही दिया कि अगर आप मेट्रो से आना चाहते हैं सो बाई मेट्रो के बाद बस भी ले सकते हैं F13, सो वो आपको यहाँ पर छोड़ देगी और ज़्यादा टाइम नहीं लगता, 20 to 25 minutes लगते हैं और wings of mexico statue के पास आने में आपको। तो दोस्तों ये देखिए आर्टिफिशियल मतलब गुलाब के पानी में कीचड़ में क्या उगता है देख सकते हैं। और जो वाटर होता है ना यहाँ का, जो ब्लू स्काई ब्लू वाटर दिख रहा है, ये बिल्कुल नीट एंड क्लीन होता है। सो इसी में आप शाम को जब मतलब इवनिंग में 6:30 के बाद आप फाउंटेन शो देखते हैं, इस साइड नहीं और हमारे राइट साइड में। सो यहीं से फाउंटेन शुरू होता है, फाउंटेन शो। सो आपको downtown dubai में पूरा फाउंटेन शो दिखता रहता है। और बुर्ज खलीफा और दुबई मॉल के बाहर जब आते हैं उस साइड से जहाँ फाउंटेन शो के लिए लोग देखते हैं, तो यहाँ से भी लोग देखते हैं। सो ये हम जब आए थे विंग यहाँ पे स्टैचू के पास, wings of Mexico statue. So थोड़ा नाम थोड़ा अजीब सा है, उसलिए थोड़ा दोस्तों लेने में थोड़ा सा अजीब होता है। सो देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही मज़ा आ रहा है। और यहाँ पर एक मतलब ऐसे सेल्फी पॉइंट भी है आगे। और अभी हम आगे दुबई मॉल तक चलते हैं और बुर्ज खलीफा के नीचे तक चलते हैं, मतलब downtown dubai, जहाँ पर आप फाउंटेन शो मतलब बेसिकली देखते हैं। यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ये मतलब एक अलग ही लेवल यहाँ से जब रात में दिखता होगा, इसका व्यू बहुत ही अच्छा आता होगा। तो चलिए दोस्तों अभी ये वीडियो 8-9 मिनट का हो चुका है। सो अभी आगे चलते हैं थोड़ा सा, then फिर देखते हैं वहाँ पर वो जो सेल्फी पॉइंट है उसका भी मज़ा लेते हैं। और दोस्तों आप लोग अगर दुबई में रहते हैं तो ज़रूर हमारा व्लॉग देख रहे हैं, ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं आपको ये व्लॉग कैसा लगा और अभी कैसा लग रहा है। और यहाँ पर आना चाहते हैं तो जैसा हमने आपको बता ही दिया यहाँ पर कैसे आ सकते हैं, तो आप इस साइड से भी आ सकते हैं दुबई मॉल के अंदर अंदर से, बट वो बहुत ज़्यादा काफ़ी थक चुके होंगे आप। इस साइड से बस से आइए, 3 दिरहम मेट्रो का जो 5 दिरहम्स लगते हैं दोस्तों बस में। सो ठीक है, बट आप थकेंगे नहीं।
अभी हम यहाँ सेल्फी पॉइंट पे पहुँच चुके हैं, देख सकते हैं, और बहुत ही मज़ा आता है दोस्तों ऐसी जगह पे जब आते हैं ना, मतलब आप थोड़ा सा पैदल भी चलोगे तो थकान मतलब महसूस नहीं होती आपको, क्योंकि इतनी अच्छा मतलब फील होता है ना मतलब। यहाँ पर हम दोनों कोशिश करते हुए कि कैसे फ़ोटो ली जाए <laughs> सेल्फी। हाँ अब सही हो गया है, मतलब हमारे फ़ोटो <laughs> देखने को मिल जाएगा। बहुत ही मज़ा आ रहा है दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं, क्योंकि अब जो नेक्स्ट आपको आगे का व्लॉग होगा अब कंटिन्यू हम नेक्स्ट पार्ट में दिखाएंगे, क्योंकि ज़्यादा लेंथ की वीडियो भी लोग मतलब देखना पसंद नहीं करते, तो इसलिए हम सोचते हैं कि 10 मिनट्स या 12 मिनट्स के अंदर वीडियो को हम मतलब दूसरे पार्ट में हम आपको आगे का दिखाएंगे व्यू। आगे ज़रूर हमारा नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखिएगा दोस्तों, बहुत ही ब्यूटीफुल हमने आगे का भी जो शूट हुआ है तो ये देख सकते हैं। एक हम चारों तरफ से आपको व्यू दिखा देते हैं। यहाँ पर downtown dubai में यहाँ पे खड़े होकर देखने का मज़ा पूरा पूरा हर तरफ। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Bye bye.